Good morning student. We will start the center idea of the poem Father Return Home. Now we start the center idea of uh, this poem is modern man alienation from the man made man made world. ये कविता या इस कविता का केंद्रीय विचार ये है कि आधुनिक आदमी मनुष्य द्वारा बनाई गई दुनिया से अलग हो गया है। ठीक है। This world is full of hurry and worry. Hurry का मतलब होता है जल्दबाजी और वरी का मतलब होता है चिंता। तो ये जो सारा संसार है वह किससे फुल है? जल्दबाजी और चिंताओं से भरा पड़ा है। Nobody has the time to take interest in other. अब किसी के पास इतना टाइम नहीं होता कि वह किसी दूसरे में इंटरेस्ट लें। ठीक है। अब है the senior citizen are neglected lot in the society. Neglected होता है कि मतलब उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है। जो सीनियर हमारे बड़े बुजुर्ग हैं उनको समाज में इग्नोर किया जा रहा है, उनको इतना सम्मान नहीं दिया जाता जितना उनको मिलना चाहिए सोसाइटी से, मतलब उनको अलग ही कर गया कर दिया गया है, इग्नोर कर दिया गया है। The poem give us a picture of sad old man who travel to work by local train every day in the city of Mumbai. ये जो कविता है इस कविता में एक बूढ़े और दुखी आदमी का चित्र पेश किया गया है जो कि रोज़ हर रोज़ काम के मामले में या काम करने के लिए लोकल ट्रेन में जाता है। कहाँ जाता है? मुंबई शहर में जाता है। He does not feel comfortable और at home in his atmosphere environment. ये जो वो जो आदमी है, बूढ़ा आदमी है, वो अपने आप को कंफर्टेबल फील नहीं करता। उसको जो अपने आसपास का वातावरण है उसमें वो इजी फील नहीं करता, आराम नहीं मिलता। He feel lonely even in the crowd. वो इस दुनिया की भीड़ में अपने आप को अकेला फील कर रहा है कि मतलब इतना सैड है कि वो अकेला फील कर रहा है। ठीक है। आगे है his isolation is seen in his inability to have dialogue with his family और जो फ्रेंड्स। इनएबिलिटी मतलब अयोग, मतलब अपने इर्द गिर्द, आइसोलेशन मतलब अपने इर्द गिर्द, डायलॉग मतलब गलबात करने की मतलब कला जो है, गलबात करने की कला। तो इसका मतलब है कि वह भीड़ से बिल्कुल अकेला महसूस करता है। वह अपने परिवार और मित्रों से बातचीत करने की अयोग्यता में अपने आप को अकेला अनुभव करता है। ठीक है।
He feel uneasy in the in his present वो क्या कर रहा है? अनईजी फील कर रहा है मतलब उसको आराम नहीं मिल रहा, बहुत ही अनकंफर्टेबल फील कर रहा है अपने वर्तमान में। So the old man enter into the distant distant world of the past फिर क्या करता है कि ओल्ड मैन जो है वो अपने जो भूतकाल है, जो बीत गया समय है, उसमें प्रवेश करता है और into the world of his own dream जहाँ वो अपने सपनों की दुनिया में खो जाता है। ठीक है? The modern man is alienation in complex urban worlds जो आधुनिक काल का मनुष्य है, वह शहरी जीवन से बिल्कुल अलग रहता है। The modern man is isolation in complex urban world modern आधुनिक आदमी जो है वो शहरी ज़िंदगी से बिल्कुल अलग रहता है। तो डियर स्टूडेंट, ये हमारी कविता का सेंटर आइडिया था। I hope कि आपको अंडरस्टैंड हो गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके जो हमारी कविताएं हैं उसका सेंटर आइडिया करेंगे। तब तक आप इसको लर्न करो। Take care.